हेलो एवरीवन, सो आज हम लोग देखने वाले हैं कि open interest के बेसिस पे हम लोग डायरेक्शंस या फिर उसका ट्रेड सेटअप थोड़ा बहुत क्या हो सकता है, राइट? कि राइटर्स के मुकाबले बाजार अगर मोमेंटम देना चाहते हैं तो कहाँ पे दे सकते हैं, अगर राइटर्स चाहते हैं तो बाजार कहाँ पे जो है वो स्टेबल रह सकता है, राइट? सो जनरली हम लोग वो ट्राई करेंगे कि मुझे open interest देख के डायरेक्शंस बाजार का आइडेंटिफाई करने आ सकता है कि नहीं, और टेक्निकली मैं वहां पे ट्रेड्स कैसे बना सकता हूँ। ओके, तो सिंपल देखो एक एग्जांपल के साथ या फिर एक लाइन ड्रॉ करके I will explain you properly. Okay, so let's assume कि ये मेरा रेजिस्टेंस लेवल है, ओके, और लेट्स अज्यूम ये मेरा सपोर्ट लेवल है। Okay, so green one is your resistance and जो रेड वाला है ये आपका सपोर्ट लेवल है, ठीक है। नाउ सिंपल देखो, रेजिस्टेंस लेवल पे क्या राइटर्स चाहते हैं कि बाजार जितना नीचे रहे उतना बेनिफिट है, मतलब प्रेशर जो है वो नीचे की तरफ है या फिर बाजार साइडवेज होना चाहिए, कुछ ऐसा, बराबर। वही चीज अगर सपोर्ट पे देखूं तो सपोर्ट पे पुट राइटर्स है, पुट राइटर्स क्या चाहते हैं कि बाजार जितना ऊपर रहे उतना बेटर है, और या फिर बाजार जो है वो साइडवेज होना चाहिए, right. So let's see example लेते हैं कि करंट मार्केट प्राइस कुछ रेजिस्टेंस के आसपास ऐसे ट्रेड करते हुए आए। ओके, नाउ यहाँ पे दो चीजें हो सकती है, क्या हो सकता है, एक तो मुझे ब्रेकआउट भी मिलेगा या फिर रिवर्सल भी मिलेगा। अभी मुझे रिवर्सल कब मिलेगा, जब कॉल राइटर्स जो है वो यहाँ पे अपना पोजीशन ऐड करेंगे तभी। अगर कॉल राइटर्स अपना पोजीशन ऐड करे, दैट मींस व्हाट, प्रेशर जो है वो नीचे की तरफ बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग बिल्ड हो रहा है, राइट। तो एक रिवर्सल देखने मुझे मिलेगा। और वही चीज मुझे ये दिखाई दी कि कॉल राइटर्स जो है वो ऐड नहीं करे लेकिन अनवाइंड कर रहे हैं अपना पोजीशन, मतलब निकाल रहे हैं। ओके, अनवाइंडिंग मींस निकलना। ओके, सो जब भी वो अनवाइंडिंग करे मतलब प्रेशर जो नीचे देने वाले हैं वो कम हो रहे हैं, राइट। तो डेफिनेटली अगर नीचे देने वाले प्रेशर कम हो रहा है तो बाजार एक ऊपर की तरफ मोमेंटम ले सकते हैं, एक सस्टेनेबल मोमेंटम हमें देखने मिलेगा, राइट। तो मुझे बुलिश के लिए क्या चाहिए, कॉल अनवाइंडिंग चाहिए, कॉल अनवाइंडिंग। और वही चीज अगर सपोज प्राइस कुछ ऐसे मोमेंटम दे रही है और सपोर्ट के आसपास आ गई, ओके, नाउ यहाँ पे भी दो चीजें हो सकती है, एक रिवर्सल आ सकता है या फिर एक ब्रेकडाउन अपॉर्चुनिटी हमें देखने मिल सकती है, राइट। सो सपोज यहाँ पे पुट राइटर्स अपना पोजीशंस और ऐड कर रहे हैं, अभी पुट राइटर्स अपना पोजीशंस ऐड कर रहे हैं, दैट मींस व्हाट कि पुट राइटर्स चाहते हैं कि बाजार जितना ऊपर है उतना उन्हें बेनिफिट है, राइट। तो एक रिवर्सल हमें देखने मिलेगा यहाँ पे। लेकिन वही चीज सपोज यहाँ पे पुट राइटर्स जो है वो अनवाइंड कर रहे हैं, अनवाइंड मींस निकाल रहे हैं अपना पोजीशंस, तो एक ब्रेकडाउन अपॉर्चुनिटी मिलेगी। वाई? बिकॉज प्रेशर जो नीचे की तरफ देने वाले वो कहीं पे तो स्पेसिफिकली प्रेशर जो है वो ऊपर की तरफ देने वाले वो कहीं पे तो कम हो रहे हैं, तो मुझे अनवाइंडिंग दिखेगी यहाँ पे, राइट। सो बेरिश के लिए मुझे क्या चाहिए, पुट अनवाइंडिंग, ओके, सिंपल कंसेप्ट है। देखो एक क्विक रिकैप दे देता हूं। अगर बाजार ऊपर जा रहा है तो ऊपर जाते हुए उसको जितना प्रेशर कम रहेगा नीचे की तरफ आने का उतना बेटर है। तो ऑप्शन राइटर क्या चाहते हैं, कॉल राइटर क्या चाहते हैं कि बाजार जितना नीचे रहे उतना बेटर है। तो सपोज कॉल राइटर्स एक रेजिस्टेंस बना के रुके हैं और वहां से मुझे अनवाइंडिंग दिख रही है, मतलब कॉल राइटर्स भाग रहे हैं वहां से। अगर वहां से कॉल राइटर्स भाग रहे हैं मतलब प्रेशर नीचे के देने, नीचे की तरफ देने वाले कम हो रहे हैं, तो बाजार एक ऊपर की तरफ डायरेक्शन लेगा। So call unwinding indicates to the bullishness, logic put unwinding indicates to the bearishness. Simple है, स्ट्राइक के आसपास। ओके, तो हमें मेजरली क्या देखना है कि करंट मार्केट प्राइस रेजिस्टेंस को अप्रोच कर रही है या फिर सपोर्ट को अप्रोच कर रही है, राइट। सिंपल मैं बताता हूँ इसे और कैसे बेटर कर सकते हैं। मैं टूल पे आता हूँ, ट्रैक पे, Open interest पे। ओके, now, uh, let's see, अगर आप, uh, एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग, perfect, let's see, Bandhan bank, bank Baroda is, हाँ, now you can see यहाँ पे देखो ये जो ग्रीन बार है ये रेजिस्टेंस है, रेड बार जो है वो सपोर्ट लेवल है। ओके, अभी बैंक बड़ौदा अगर आप देखोगे अच्छे से तो 260 का एक रेजिस्टेंस लेवल है, जहां पे देखो ये डार्क ग्रीन आप देख पा रहे हो। डार्क ग्रीन मतलब क्या, कॉल एडिशन। ओके, अगर कॉल एडिशन हो रही है उसका मतलब क्या कि बैंक बड़ौदा 29 अगस्त के एक्सपायरी तक राइटर्स चाहते कि इस लेवल के नीचे रहे, क्योंकि सबसे ज्यादा जो पुट कॉल सेलर्स है वो यहाँ पे रुके, राइट। सो बैंक बड़ौदा इस लेवल के नीचे सपोर्ट, हालांकि उसका एक लेवल ये है और एक लेवल ये है, लेकिन अगर मैं टेक्निकली रेंज देखने जाऊं करंटली तो ये एक अच्छा रेंज बना है, 260 इज द रेजिस्टेंस और 250 इज द सपोर्ट। तो बाजार इस लेवल के अंदर एक्सपायर होगा तो कहीं पे तो इन्हें बेनिफिट होगा जो ज्यादा बेच के रखा है, राइट। यहाँ पे देखो यू कैन सी, यहाँ पे आपको एक ब्लैंक जगह दिखाई दे रही है which is a call unwinding. अभी ये अनवाइंड क्यों कर रहे हैं, क्योंकि बाजार ने ये प्राइस ऑलरेडी ब्रेक किया है, तो जहां पे ये सेलर्स इन्हें कहीं पे तो लॉस होना शुरू हुआ रहेगा, तो एक तो अनवाइंड करके यहाँ पे अपना पोजीशन शिफ्ट कर रहे हैं या फिर यहाँ पे अपना पोजीशन लॉस में काट रहे हैं, राइट। सो टेक्निकली यही है। लेट्स सी, बाटा एक ब्रेकआउट देखते हैं कि कहाँ पे हुआ है, या फिर, uh, हाँ ये देखो बर्जर पेंट देखो, दिख रहा है अनवाइंडिंग, यहाँ पे अनवाइंडिंग है, यहाँ पे अनवाइंडिंग है, यहाँ पे अनवाइंडिंग है, यहाँ पे अनवाइंडिंग है। तो प्रेशर देखो नीचे की तरफ देने वाले बहुत कम हो गए, राइट। एंड बाजार अभी ऊपर की तरफ डायरेक्शन ले रहा है और कहां तक जा सकता है, ज्यादा से ज्यादा यहां तक जा सकता है क्योंकि यहाँ पे एडिशन दिख रही है 600 के लेवल के आसपास, राइट। पुट राइटर्स देखो यहाँ पे कहीं पे तो ऐड हो रहे हैं, you can see, right. So वही अगर कॉल अनवाइंडिंग मुझे दिख रहा है तो दैट इंडिकेट्स द बुलिश। ये देखो भारत फोर्ज यहाँ पे अनवाइंडिंग दिखने लगा, बाजार हल्का बुलिश। अगर यहाँ पे भी अनवाइंडिंग दिखती है तो ये भी लेवल्स इजी इजी धीरे धीरे ब्रेक कर सकता है, राइट। सो टेक्निकली मैं वही देखना है, अगर मैं पुट की तरफ कोई ट्रेड देखूं हालांकि मैं जब रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो बाजार का सेंटीमेंट ओवरऑल बुलिश है, लेकिन ये देखो बी एच ई एल अगर आप देखोगे ना तो देखो ना आपको इसमें ज्यादा अनवाइंडिंग दिख रही है, थोड़ा सा हल्का बहुत एडिशन दिख रहा है। यहाँ पे भी कॉल राइटर्स ऐड कर रहे हैं, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, पुट राइटर्स यहाँ पे भी ऐड हो रहे हैं, यहाँ पे भी ऐड हो रहे हैं, यहाँ पे भी ऐड हो रहे हैं। मतलब टेक्निकली अगर मैं देखने जाऊँ यहाँ पे तो बाजार बी एच ई एल चाहता है कि ये जो स्टॉक है वो कहीं पे तो ई सी पी एल है, इस लेवल के आसपास ही रहे करंटली जो ट्रेड कर रहा है, राइट। सो वही हम लोग एंटिसिपेट कर पाएंगे with the help of open interest. Unwinding दिखा तो इंडिकेट्स विद द बुलिशनेस। बायोकॉन देखो अनवाइंडिंग दिख रहा है, राइट। सो सिंपल है, अगर मुझे कॉल राइटर्स अनवाइंड हो रहे हैं मतलब मेरा इंडिकेट है बुलिश, इंडिकेशन है मेरा बुलिश, और अगर पुट राइटर्स अनवाइंडिंग हो रहे हैं दैट मींस मेरा इंडिकेशन है बेरिश। ओके, तो ये इंट्राडे के पर्सपेक्टिव से भी आप कर सकते हो, पोजिशनल पर्सपेक्टिव से भी आप कर सकते हो। अगर ये वीडियो समझ नहीं आ रहेगा, इन थोड़ा बहुत मैंने इसमें डिटेल ही बताया है, वापस एक बार देखो। अगर छोटे मोटे डाउट्स है तो नीचे सारी चीज़ें इन डिटेल लिखी हुई है, सो एक बार वो भी गो थ्रू कर लीजिएगा। Thank you so much everyone.